अब ये एक और एग्जांपल है बाइनरी सर्च ट्री में ट्रेवर्सल की, हमने लिखना है कि इसका आउटपुट क्या होगा। अब ये कुछ ऐसी ट्री है जिसमें यहाँ पर देखें इस नोड, ये यहाँ पर आके नोड है, इसका नीचे कोई चाइल्ड नहीं है, लेकिन इसके नीचे अगली नोड का अगला लेवल है। यहाँ पे ये लेवल ज़ीरो है, ये लेवल वन है, ये सारी नोड्स लेवल टू हैं, ये सारी नोड्स लेवल थ्री हैं। तो यहाँ लेवल टू पे एक, दो, तीन, चार नोड्स हैं और लेवल थ्री पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि किसी के दो चाइल्ड हैं, इस तरह से काम चल रहा है। किसी का यहाँ पे इसका एक चाइल्ड है, एक नहीं है, इनका कोई चाइल्ड नहीं है, इसका भी कोई चाइल्ड नहीं है, लेकिन इसके नीचे इसके सिबलिंग का दो चाइल्ड हैं। तो कुछ ट्री थोड़ा ऐसा बना हुआ है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इतना कोई ख़ास कॉम्प्लेक्स भी नहीं है, लेकिन बहरहाल नोड ज़्यादा हैं तो इसको हम विजिट करके देखेंगे कि प्री ऑर्डर, इन ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर इसका डिस्प्ले कैसे होगा। अब अगर प्री ऑर्डर है, प्री ऑर्डर का रूल क्या है? प्री ऑर्डर के लिए मुझे पता है कि रूट, फिर लेफ्ट नोड, फिर राइट नोड, इस फॉर्मेट में प्रिंट होना चाहिए, इस फॉर्मेट में चलना चाहिए कि प्री ऑर्डर के लिए पहले रूट, फिर लेफ्ट और राइट। सबसे पहले रूट, रूट में आए इसका लेफ्ट, लेफ्ट में गए तो लेफ्ट खुद किसी का पेरेंट है, खुद कोई रूट है तो लेफ्ट, फिर उस रूट, फिर उसका लेफ्ट, फिर लेफ्ट में गए तो लेफ्ट फिर किसी का पेरेंट है तो उसका लेफ्ट। अब रूट लेफ्ट राइट कोई नहीं है तो कोई बात नहीं, वापस ऊपर चले जाएं। तो इसको दोबारा देखें कैसे होगा। टेन है रूट, फिर उसका लेफ्ट प्रिंट करना है, लेफ्ट है फाइव, फाइव खुद रूट है, पहले पूरा रूल हर नोड के लिए वही रूल है। जब इस नोड पर इसके लिए भी ये रूल है, ये रूट है तो फिर इसका लेफ्ट, इसके राइट पे जाने से पहले पता लगा इसका भी नीचे एक चाइल्ड है तो ये खुद रूट है, इसके लिए भी इसका लेफ्ट। अब रूट हो गया, लेफ्ट हो गया, राइट है नहीं, ऊपर जाएं, इस नोड के लिए रूट हो गया, लेफ्ट हो गया, राइट पे गए, राइट पे जाके फिर वही रूल है, root left right, root left और राइट। अब पूरे ट्री के लिए रूट हो चुका है, लेफ्ट हो चुका है, राइट साइड पे है, राइट साइड पे आके फिर वही रूल है, पहले रूट फिर इसका लेफ्ट। अब इसके लेफ्ट के नीचे मजीद कोई नोड नहीं है तो अगर होती तो हम पहले इसके लिए भी वही रूल फॉलो करते, इसका कोई चाइल्ड नहीं है, वापस ऊपर चले जाएं, रूट हो गया, लेफ्ट हो गया, राइट पे आए, राइट पे आके फिर वही रूल है, root left right, twenty five, twenty one और थर्टी, रूट लेफ्ट और राइट। ये क्या है इस ट्री, पूरे ट्री का प्री ऑर्डर। अब मैं इसका अगर क्या करूं, पोस्ट ऑर्डर, यानी रूट हो आखिर में, साथ याद रखें पोस्ट ऑर्डर और इन ऑर्डर में सबसे पहले एक्सट्रीम लेफ्ट पे आ जाएं, क्योंकि अगर ये इन ऑर्डर है सबसे पहले लेफ्ट नहीं आना है, तो इस गए इसका भी लेफ्ट था, यहाँ गए इसका भी लेफ्ट था, यहाँ गए इसका भी लेफ्ट एग्जिस्ट करता है, तो सबसे आखिर में ये एक्सट्रीम लेफ्ट पे ही आ जाएगा। सबसे पहले पोस्ट ऑर्डर है, रूट ने आखिर में आना है, लेफ्ट राइट और रूट, लेफ्ट राइट नहीं है तो सीधा रूट की बारी, जो नोड नहीं है उसको छोड़ दें, अगली को स्किप करके आगे चले जाएँ। लेफ्ट है टू, राइट है नहीं तो रूट पे चले जाएँ थ्री। अब फाइव के लिए उसका लेफ्ट हो चुका है, अब राइट की बारी है, उसके बाद रूट ने आना है, ये पोस्ट ऑर्डर है, रूट ने बाद में आना है, हर नोड के लिए वही रूल है। तो यह जब यहाँ आए, लेफ्ट हो गया फाइव का, तो इसके राइट की बारी है, राइट में गए एट, एट का अपना कोई लेफ्ट मौजूद था, हर नोड में उसके एक्सट्रीम लेफ्ट पे ही पहुंचे पहले, सिक्स नाइन और एट, लेफ्ट राइट रूट। अब ये लेफ्ट हो गया, राइट हो गया, अब रूट की बारी है, फाइव की बारी है। जो इस सब ट्री के लिए रूल है पूरे ट्री का वही रूल है। लेफ्ट हो गया, पहले रूट नहीं आएगा, पहले लेफ्ट फिर राइट, उसके बाद रूट। ये पोस्ट ऑर्डर है, इसमें रूट आखिर में आता है।
लेफ़्ट राइट और रूट। अच्छा, यहाँ गए, लेफ़्ट पूरा हो गया, अब राइट की बारी है। राइट पे आए, राइट पे ये यहाँ आए तो इसके अपना लेफ़्ट मौजूद था, तो लेफ़्ट फिर राइट और फिर रूट की बारी आएगी। जब राइट में आए तो राइट में नोड के लिए फिर वही रूल है, पहले लेफ़्ट फिर राइट फिर रूट। अब लेफ़्ट हो गया, ट्वेंटी के लिए लेफ़्ट हो गया, राइट हो गया, अब रूट ट्वेंटी खुद आएगा। अब इस पूरे ट्री का लेफ़्ट हो गया, राइट हो गया, अब किसकी बारी है? रूट की बारी है, टेन आ जाएगा। तो हर नोड के लिए देखें, थ्री बाद में आएगा, इसका रूट है, फाइव बाद में आएगा, थ्री और टू ने पहले आना है क्योंकि ये इनका रूट है। इन ऑर्डर को देखें तो इन ऑर्डर क्या कहता है? लेफ़्ट, रूट और राइट। ऑर्डर ये है ट्रेवर्स करने का, लेफ़्ट, रूट और राइट। राइट नहीं है तो ठीक है, ऊपर चले जाएं, यहाँ प्रिंट करें तो लेफ़्ट आएगा टू, फिर रूट आएगा थ्री, राइट कोई एग्जिस्ट नहीं करता इस नोड के लिए, लेफ़्ट हो गया, अब आएगा रूट फाइव, फिर आएंगे राइट पे, राइट पे आके फिर वही रूल है, left root right, left root और राइट। अब लेफ़्ट पूरा हो गया, अब रूट की बारी है, इन ऑर्डर है, सेंटर में आएगा, लेफ़्ट रूट हो गया, राइट पे गए, राइट पे जाके फिर वही रूल है, लेफ़्ट रूट ट्वेंटी और इसके राइट पे आए, राइट पे ट्वेंटी फाइव था, ट्वेंटी फाइव के नीचे उसका ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है लेफ़्ट, तो पहले लेफ़्ट फिर रूट और फिर राइट। तो फिफ्टीन लेफ़्ट था, पहले लेफ़्ट आया, ट्वेंटी रूट था, फिर ट्वेंटी आया, फिर राइट साइड ये थी, राइट साइड पे आ गए, राइट साइड पे आके फिर वही रूल है कि वह लेफ़्ट फिर रूट और राइट। ये क्या है? प्री ऑर्डर, इन ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर। एक और एग्जांपल है ट्रैवर्सल की, ये इसलिए बता रही हूँ कि अगर लेवल भी बराबर नहीं थे, पिछले एग्जांपल में तो लेवल भी बराबर थे, नंबर ऑफ चाइल्ड भी हर नोड के पास इक्वल नहीं है, तब भी आपको रूल ऐसे ही फॉलो करना है। ये क्या है? प्री ऑर्डर, इन ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर।